नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, खांसी में प्याज और शहद खाने के फ़ायदों को आइए जान लेते हैं। आज हम सभी प्याज और शहद हमारे सेहत के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं। प्याज आमतौर पर हमारे रसोई घर में उपयोग किया जाता है, लेकिन बहुत से लोग उसके द्वारा उपलब्ध कराए गए लाभों से अनजान हैं। प्याज हमें हृदय विकार और मधुमेह सहित कई बीमारियों के इलाज करने और रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अगर बात किया जाए शहद की, तो शहद वास्तव में एक उल्लेखनीय पदार्थ है। यह कई खनिज, विटामिन और अमीनो एसिड से भरपूर है, जो हमें कई बीमारियों में लाभ पहुंचाने का कार्य करता है। खांसी में प्याज और शहद खाने के फ़ायदों का ये जान लीजिए। अधिकांश लोग अपने कफ के लक्षणों को नियंत्रित करने के प्रयास में सिरप और अन्य दवाओं का सहारा लेते हैं। हालांकि दवाओं और सिरप का अधिक प्रयोग से आपके स्वास्थ्य पर दुष्प्रभाव हो सकता है। इसके लिए आपको प्राकृतिक या घरेलू विकल्पों पर नज़र दौड़ानी ही पड़ेगी। जी हाँ, खांसी को दूर करने के लिए प्राकृतिक अवयव या घरेलू उपाय अपेक्षाकृत बहुत ही प्रभावशाली हैं। यह कफ या बलगम को ख़त्म करने में मदद करते हैं और आगे की जलन को शांत करने में भी मदद करते हैं। ये घरेलू उपाय एंटीबायोटिक के रूप में कार्य करते हैं और श्वसन या वायु मार्ग पर सूक्ष्म जीवों द्वारा किए जाने वाले हमलों से लड़ते हैं। इस हमारे वॉइस ओवर में हम आपके साथ शहद और प्याज से बना हुआ प्रसिद्ध प्राकृतिक सिरप के बारे में बात करेंगे। शहद और प्याज का मिश्रण एक प्रसिद्ध प्राकृतिक उपाय है, जिसका प्रयोग प्राचीन काल से खांसी या कफ के लिए प्रयोग में लाया जाता रहा है। दोनों अवयवों में एक एंटीबायोटिक गुण होता है जो खांसी से जुड़े लक्षणों को कम करने में मदद करते हैं। इसके अलावा यह वायरस, बैक्टीरिया और अन्य सूक्ष्म जीवों से लड़ने के लिए प्रतिरक्षा प्रणाली या इम्यून सिस्टम को मजबूत करने का भी कार्य करता है। यह श्वसन समस्याओं के लिए एक अच्छा उपाय है। खांसी में शहद के फायदों को आइए जान लीजिए। अगर बात खांसी की करें तो शहद के फायदों की बात की जाए, इसमें शहद को विश्व स्वास्थ्य संगठन यानी कि डब्ल्यू एच ओ द्वारा खांसी और सर्दी के संभावित इलाज के रूप में पहचाना गया है। इस खाद्य उत्पाद में गले को शांत करने और खांसी के लक्षणों को कम करने की शक्ति होती है, ऐसा है। इसके अलावा इसमें एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं। यह साइटोकिन्स नामक अन्य पदार्थों के उत्पादन को बढ़ाता है, जिसके कारण इसकी एंटीमाइक्रोबियल कार्रवाई होती है। प्याज के अब फायदों को जान लीजिए। दूसरी तरफ अगर खांसी के लिए प्याज के फ़ायदों की बात करें तो प्याज दुनिया भर में बलगम निकालने के लिए एक अच्छे प्राकृतिक उपाय के रूप में जानी जाती है। इसके गुण बैक्टीरिया को समाप्त करने में मदद करते हैं और वायु मार्ग की सफाई को प्रोत्साहित करते हैं। इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स के गुण होते हैं। यह विषाक्त पदार्थों को बाहर निकालने में भी मदद करता है, जो खांसी को नियंत्रित करने में मदद करता है। इस बात को ध्यान में रखते हुए इसमें कोई आश्चर्य नहीं है कि प्याज के पास गले के खांसी के लक्षणों को कम करने की शक्ति होती है। खांसी के लिए प्याज और शहद बनाने की विधि जान लीजिए। इसके लिए आप एक मीडियम प्याज लीजिए, दो ग्लास पानी, आधा नींबू और दो चम्मच शहद। इसे बनाने के लिए आप 15 मिनट तक पानी को उबालिए और उसमें प्याज के छिलके डाल करके अच्छी तरह से गर्म हो जाने के बाद उसे पाँच मिनट तक ठंडा होने दीजिए। उस पानी से प्याज को निकालने के बाद दो चम्मच शहद और नींबू डालिए। इसे आप दिन में दो से तीन बार पीजिए, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। जी हाँ दोस्तों, ये बेहद ही कारगर उपाय है कफ को दूर करने के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।